नजुल विभाग की ओर से सार्वजनिक उपयोग के लिए जमीन का आवंटन होने के बावजूद इसका व्यावसायिक उपयोग होने के मामले उजागर होते ही हाईकोर्ट ने इसकी जांच के लिए समिति का गठन किया था। समिति ने हाईकोर्ट के समक्ष रिपोर्ट पेश की, जिस पर सोमवार को सुनवाई के बाद न्यायाधीश सुनील शुक्रे और न्यायाधीश अनिल किल्लोर ने रिपोर्ट के अनुसार इन संस्थाओं के खिलाफ क्या कार्रवाई की जा रही है, इस संदर्भ में दो सप्ताह के भीतर शपथ पत्र पेश करने के आदेश जिला अधिकारी को दिए। हाईकोर्ट की ओर से लंबे समय बाद अचानक इस तरह के आदेश आने से अब नामी क्लबों की मुश्किलें बढ़ गई है।
28 सितंबर 2017 को जिलाधिकारी कार्यालय की ओर से हाईकोर्ट में शपथ पत्र दायर किया गया था, जिसमें 113 नज़ुल की संपत्तियां लीज पर इन संस्थाओं को दिए जाने का खुलासा किया गया था। हालांकि सार्वजनिक हितों के लिए इन जमीनों का आवंटन किया गया था, किंतु इनका दुरुपयोग कर विवाह समारोह और अन्य कार्यक्रमों के लिए किराए पर देने की जानकारी शपथ पत्र में उजागर की गई थी। बताया जाता है कि केवल सौ रुपये प्रतिवर्ष की लीज रेंट पर जमीनों का आवंटन किया गया था। इनमें लेडीज क्लब, जवाहर विद्यार्थी गृह, वीएमसीए, सीपी क्लब, गोंडवानी क्लब जैसे कई क्लबों के नाम शामिल थे। गत सुनवाई के दौरान अदालत मित्र ने कहा था कि इस तरह से व्यावसायिक उपयोग कर लॉन्स आदि के माध्यम से भारी भरकम कमाई तो कर रहे हैं, लेकिन वित्तीय लेखा जोखा में नुकसान दिखाया जा रहा है।